Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि गर्भ में लड़का नाभि के ऊपर हलचल करता है या नाभि के नीचे। लोगों का ऐसा मानना है कि बच्चा पेट के नीचे हलचल करता है तो लड़का होता है और ऊपर की तरफ हलचल होती है तो लड़की होती है। इसमें कितनी सच्चाई है इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि बच्चा कहाँ हलचल करता है तो आपको लड़का या लड़की होने वाली होती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बच्चा आपका पेट में दाएं तरफ भी रह सकता है और बाएं तरफ भी रह सकता है। और अगर आपका प्लेसेंटा एंटीरियर है तो हो सकता है कि आपका बच्चा पीछे की तरफ रहे, क्योंकि एंटीरियर मतलब आगे की ओर, यानी कि जब आपका प्लेसेंटा गर्भ में आगे की ओर होगा तो आपका बच्चा पीछे की ओर रहेगा। तो हो सकता है कि आपको बच्चे की हलचल कम महसूस हो। और मान लीजिए कि आपका प्लेसेंटा पेट के ऊपर की तरफ है तो ऐसे में आपके बच्चे की हलचल कम ही महसूस होगी, क्योंकि बच्चा पहले प्लेसेंटा पर किक करेगा फिर आप पर करेगा, तो आपको हलचल कम ही महसूस होगी। और मान लीजिए कि आपका प्लेसेंटा पीछे की तरफ है तो ऐसे में आपको बच्चे की हलचल ज़्यादा महसूस होगी। जब आपका बच्चा पाँच या छः महीने का होता है तो वो काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है, तो बच्चे की हलचल आपको कम महसूस होती है। बच्चा हलचल करता तो है लेकिन आपको कम महसूस होगी, क्योंकि बच्चा इस समय तक बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है। ऐसे में आपको बुलबुलाहट सी हल्की हलचल महसूस होती है। बच्चा पेट में घूमता रहता है तो बच्चा कहीं भी हलचल कर देता है। इसके अलावा प्रेग्नेंसी के थर्ड ट्राइमेस्टर में यानी कि आठवें नौवें महीने में बच्चा अपना हेड डाउन कर लेता है, यानी कि डिलीवरी वाली पोजीशन में आ जाता है। जब बच्चे का सिर नीचे की ओर हो जाता है और पैर ऊपर चला जाता है तो नॉर्मल सी बात है कि आपको नाभि के ऊपर या नाभि के आसपास ही बच्चे की हलचल ज़्यादा महसूस होगी, क्योंकि बच्चे अपने पैर से ही ज़्यादा हलचल करते हैं, ज़्यादा लात चलाते हैं, तो आपको ऊपर की तरफ ही हलचल महसूस होगी। तो ऐसे में आपको लगेगा कि मुझे लड़की होने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं है। सभी बच्चे हेड डाउन करते हैं, अपना सर नीचे करते हैं, क्योंकि ज़्यादातर महिलाओं की नॉर्मल डिलीवरी ही होती। इसके अलावा कई बच्चे होते हैं वो कई कारण से अपना हेड डाउन नहीं कर पाते हैं, यानी कि ऊपर की तरफ रह जाते हैं, उनका पैर नीचे की तरफ और सिर ऊपर की तरफ रहता है। तो ऐसे में बच्चा लात चलाएगा तो आपको नीचे की तरफ ज़्यादा हलचल महसूस होगी। कुछ बच्चे गर्भ में आड़े तिरछे हो जाते हैं, तो ऐसे में आपको बच्चे की हलचल अलग-अलग जगहों पर महसूस हो सकती है, यानी कि पेट के दाएं बाएं हिस्से में भी हलचल महसूस हो सकती है। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो स्थिर नहीं होते हैं, अपनी पोजीशन चेंज करते रहते हैं और आपको कहीं भी हलचल महसूस हो जाती है, तो इससे भी आप पूरी तरह से श्योर नहीं हो सकते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी। तो बच्चे की हलचल से जुड़ी सारी बातें मैंने आपको बताई है। अब ओल्ड वाइफ्स ऐसा मानती हैं कि नाभि के नीचे हलचल हो तो लड़का और नाभि के ऊपर हलचल हो तो लड़की होती है। अगर आप इन बातों को मानना चाहें तो मान सकते हैं, लेकिन इनका कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।